आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम सभी, किसी को अगर उल्टी होने लगे या फिर दस्त लगने लग जाए तो क्या करें घर पर, ताकि दवा भी न खानी पड़े, जो कि दवा से आपके शरीर को हानि होती है, जो उसका दुष्परिणाम होता है वो न भुगतना पड़े और घर पर आसानी से होममेड रेमेडीज़ के द्वारा आप इसे कंट्रोल भी कर लें। तो इस वीडियो में अंत तक आप सभी बने रहें, आपको इस संबंध में अच्छी जानकारी मिलेगी। घर के किसी भी छोटे बड़े सदस्य को उल्टी और दस्त किसी भी वजह से हो सकता है, जिसमें से बदहजमी सबसे मुख्य कारण होता है। कभी-कभी सर्दी या गर्मी लगने से या फिर दूषित खान पान खाने से भी उल्टी और दस्त की समस्या हो जाती है। तो इसको दूर करने के लिए उल्टी होने पर नींबू का रस पानी में घोल करके और देना चाहिए, तुरंत फायदा मिलता है इससे मरीज को। या फिर आप एक दो लौंग, दालचीनी या इलायची मुंह में रख करके चूसिए। यह मसाले उल्टियाँ रोक करके औषधीय रूप में कार्य करती हैं आपके लिए और उल्टी को तुरंत रोक देती हैं। इसके अलावा तुलसी के पत्तों का एक चम्मच रस शहद के साथ लेने से उल्टी कंट्रोल हो जाती है। एक चम्मच प्याज का रस पीने से भी आपकी उल्टी कंट्रोल हो जाएगी। या फिर किसी को समस्या ये हो रही है कि उल्टी और लैट्रिन एक साथ हो रहा है तो उन्हें केला खिलाइए। केले से भी उल्टी कंट्रोल हो जाती है, वोमिटिंग कंट्रोल होती है और लैट्रिन भी अगर पतला हो रहा है तो वो कंट्रोल होता है। तो जिस बंदे को ये प्रॉब्लम है या बंदी को, उनको आपको खिलाना चाहिए केला। केले से काफ़ी ज़्यादा लाभ प्राप्त होता है इस स्थिति में। इसके अलावा खाना डाइजेस्ट न हो रहा हो, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम आ गया है, तो आप काली मिर्च, जीरा को भून लीजिए और इन दोनों के मिश्रण को आपको रोज़ थोड़ा सा काला नमक उसमें मिला करके और जो भी खाना खा रहे हैं उस पर छिड़क करके इसको खाइए। खाना आपका इजीली हजम होगा, आसानी से हजम होगा। नमक की मात्रा कम रखनी है बहुत और काली मिर्च की इसमें मात्रा ज़्यादा रखनी है आपको जीरे की, जो कि भुना हुआ जीरा होगा। इन तीनों के मिश्रण को इस्तेमाल कीजिए, आपका पाचन तंत्र इससे बेहतर हो जाएगा। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए, जो कि उल्टी को बेसिकली कंट्रोल करने से रिलेटेड रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज जब भी हम लेकर के आएँ नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास लाइक शेयर एंड कमेंट करने का बहुत सारे लोगों को लाभ पहुंचा सकता है। So please like share and comment जरूर किया करें। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।